Welcome back to my YouTube channel Enjoy English with Bhavya Mam. आज हम ट्वेल्थ क्लास की Flamingo बुक का third chapter Deep Water by William Douglas करेंगे। अब ये जो William Dougles थे ये कौन थे? ये अमेरिकन थे, पॉलिटिशियन भी थे और आपको पता है ये एसोसिएट जस्टिस भी थे एक सुप्रीम कोर्ट के, कहाँ? अमेरिका में। And the most important fact about him is that कि जो हमारे रूजवेल्ट थे, जो कौन थे, थर्टी सेकेंड प्रेसिडेंट थे अमेरिका के, उनके बहुत ही बड़े, बहुत ही अच्छे adviser as well as friend भी थे। अब जहाँ तक इस चैप्टर की बात आती है तो ये चैप्टर क्या है, ये उनकी अपनी एक ऑटोबायोग्राफी है। ऑटोबायोग्राफी मतलब अपने बारे में लिखना। तो इसमें उन्होंने अपने बारे में क्या बताया है कि किस तरीके से उनको पानी से बहुत ज़्यादा डर लगता था, लेकिन फाइनली वो उस डर से ओवरकम करते हैं अपनी स्ट्रॉन्ग विल पावर से, अपनी करेज से, अपने हार्ड वर्क से, अपनी फर्म डिटर्मिनेशन से। और उनका ये मानना है कि अगर एक बार आप हिम्मत कर लेते हो तो डर ख़त्म हो जाता है, क्योंकि काफ़ी सारे डर ऐसे होते हैं जो बेसलेस होते हैं, ऐसे ही हम मन में बिठा के रख लेते हैं। तो हम इस चैप्टर में पढ़ते हैं कि क्या डर था पानी को लेके और वो कैसे ओवरकम हुआ। Now let's start. It happened when I was ten और ट्वेल्व ईयर्स ओल्ड। कहते हैं ये तब की बात है, तब कुछ इंसिडेंट हुआ था जब मैं दस या ग्यारह साल का था। मतलब उनको एग्जैक्टली याद नहीं है कि वो तब टेन के थे या इलेवन के थे। I had decided to learn to swim. मैंने डिसाइड किया कि मैं स्विमिंग सीखूंगा। There was a pool at the Y M C A in Yakima. अब क्या था, एक पूल था, स्विमिंग पूल था। कहाँ पर? वाई एम सी ए में। वाई एम सी ए मतलब यंग मैन्स क्रिश्चियन एसोसिएशन। ये क्या है? ये एक स्टेडियम है। कहाँ पर? याकिमा में। Yakima is a river in Washington USA. तो यहाँ पर जो ये स्टेडियम है वाई एम सी ए, वहाँ पर एक स्विमिंग पूल है। That offered exactly the opportunity. वो मेरे लिए बिल्कुल सही था, प्रॉपर था, क्योंकि वो मेरे को एक ऐसी अपॉर्चुनिटी दे रहा था जो मैं हमेशा से गेन करना चाहता था। मतलब मेरे लिए परफेक्ट था कि मैं वहाँ जाके सीख सकता हूँ। The Yakima river was treacherous. वो जो रिवर थी वो बहुत ही ज़्यादा क्या थी, डेंजरस थी। Mother continually warned against it. और उसकी जो मदर थी वो उसको कॉन्टिन्यूसली वार्निंग देती रहती थी कि बेटा मत जाया करो यहाँ पर, it's not safe, it's very dangerous. And kept fresh in my mind the details of each drowning in the river. और मेरे माइंड में बार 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 हर एक डिटेल डालती रहती थी, क्या कि आज देखो ये इस रिवर में गिर गया, कल ये गिरा था, अब ये हुआ था। इतनी डाल देती थी कि मेरे माइंड में वो हमेशा ताज़ा रहती थी, fresh in my mind. But the Y M C A pool was safe. लेकिन मेरा मानना क्या था कि जो वाई एम सी ए पूल है ये क्या है, सेफ है। It was only two और three feet deep at the shallow end and while it was nine feet deep at the other.
क्या होता है कि कोई भी अगर कोई भी रिवर है, कोई भी पूल है, तो आप नोटिस करना एक साइड पर तो क्या होता है, पानी थोड़ा सा कम होता है और एक साइड पर क्या होता है, ज़्यादा होता है। तो शैलो एंड यानी कम तरफ जिधर पानी जो है कम होता है, कहता है टू और थ्री फीट डीप था जहाँ पर शैलो एंड था, मतलब कम था। एंड वाइल इट वॉज दूसरी तरफ जहाँ पर उसकी एंडिंग हो रही है, दूर जाते जाओ जाते जाओ तो कितना गहरा था, nine feet deep at the other. The drop was gradual. Drop का मतलब क्या है, ढलान, गहराई। उस पानी की जो गहराई है, ढलान है, वो ग्रेजुअल है। ग्रेजुअल का मतलब धीरे धीरे इंक्रीज हो रही है, टू से थ्री, थ्री से फोर, फोर से फाइव, ऐसे नहीं है कि टू के बाद सीधा नाइन फीट नीचे चला गया आप। I got a pair of water wings and went to the pool. मैंने क्या लिया, मैंने एक पेयर ली वाटर विंग्स के। वाटर विंग्स क्या होते हैं, हाथ पे अगर आपने देखा हो तो दोनों तरफ हाथ में गोल गोल से विंग से डाले जाते हैं, ठीक है, वो डाले। And went to the pool, और मैं कहाँ पर चला गया, पूल के अंदर। I hated to walk naked into it. वो कहता है कि ना मेरे को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था, मेरे को बिल्कुल नफरत थी कि मैं पूल में कैसे जाऊँ, नेक्ड जाऊँ, विदाउट क्लोथ्स जाऊँ, and show my skinny legs, because जब वो नेक जाते हैं तो उसके क्या दिखते हैं, पतले पतले स्किनी लेग्स दिखते हैं। But I subdued my pride and did it. लेकिन मेरा ये जो प्राइड था, मेरी ये जो ईगो थी, मैंने इसको दबाया और डिड इट, और मैं पानी के अंदर जाने की मैंने सोची anyways. From the beginning however I had an aversion to the water when I was in it. वो कहते हैं कि शुरू से ही क्या था, मेरे अंदर एक एवर्जन थी। एवर्जन का मतलब क्या होता है, डिसलाइक होना, कि मेरे अंदर पानी को लेके एक डर था, एक डिसलाइक थी, एक हेट्रेड थी। To the water when I was in it, जब भी मैं पानी के अंदर जाता था तब। दिस स्टार्टेड, और ये जो डर है ये कब शुरू हुआ, when I was three और फोर ईयर्स ओल्ड। और मेरे पापा मुझे कहाँ पर लेके गए थे अपने साथ एक बीच में, where it is, it is in California. He and I stood together in the surf. वो और मैं, हम दोनों इकट्ठे कहाँ पर खड़े हो गए, सर्फ में। सर्फ यानी वेव ऑफ द सी, सामने से जो वेव आ रही थी तो मैं और मेरे पापा एकदम से स्टूड खड़े हो गए, स्टिल खड़े हो गए, इकट्ठे खड़े हो गए। I hung on to him, और मैंने क्या किया, एकदम वो अपने पापा को चिपक गया जैसे ही वो wave I. Yet the waves knocked me down, लेकिन फिर भी क्या हुआ, उस जो वेव्स थी उन्होंने मुझे नॉक किया, मेरे ऊपर आई एंड नॉक मी डाउन, उन्होंने मुझे गिरा भी दिया। एंड स्वेप्ट ओवर मी, और मेरे ऊपर आ गई। I was buried in water. Buried होता है, क्या होता है वैसे, दफनाने के लिए यूज़ करते हैं ना हम, तो वो कहते हैं कि मैं पानी के नीचे दब गया, जैसे दफनाते हैं किसी चीज़ को, ऐसे दफन हो गया पानी के नीचे। माई ब्रीथ वॉज गॉन, मेरी सांस ही नहीं आ रही थी। आई वॉज फ्राइटन, मैं बहुत बुरी तरह से डर गया। फादर लाफ्ट, और जो पापा हैं वो हंसने लग जाते हैं।
क्योंकि उनको तो ये लगता है कि कोई बात नहीं, थोड़ा सा पानी था, ऐसे ही बच्चा डर गया, तो वो नॉर्मल स्माइल करते हैं, लेकिन वो तो बच्चा है ना। But there was terror in my heart at the overpowering face of the waves. लेकिन मेरा जो मन था, मेरा जो दिल था, उसके अंदर एक डर बैठ गया। किससे? जो ओवर पावरिंग फोर्स था वेव्स का, मतलब जो एक्सेस में फोर्स के साथ वेव्स आई और मेरे ऊपर आई, उनकी वजह से। My introduction to the YMCA swimming pool revived unpleasant memories. तो ये कहता है कि जब मेरी इंट्रोडक्शन हुई, जब मैंने YMCA swimming pool के बारे में सोचा सीखने के लिए, तो मेरे माइंड में वो सारी अनप्लीजेंट जो मेरी मेमोरीज थी, ये बचपन वाली, कैलिफोर्निया बीच वाली, वो रिवाइव्ड हो गई, इकट्ठी हो गई। एंड स्टिर्ड चाइल्डिश फियर, और इसने क्या किया, मेरा जो बचपन का फियर था वो मुझे याद आने लग गया और मैं स्टिर हो गया। But in a little while I gather confidence. लेकिन थोड़े टाइम के बाद मैंने अपने कॉन्फिडेंस को इकट्ठा किया। No, I can do it. I paddled with my new water wings. मैंने क्या किया, मेरे न्यू वाटर विंग्स के साथ पैडल किया, यानी हाथ पैर मारे, पैडलिंग शुरू की। Watching the other boys and trying to learn by aping them. वो कैसे सीख रहा था? ट्राइंग टू लर्न, सीखने की कोशिश कर रहा था दूसरे बॉयज़ को देख के, उनको एप करके, एप होता है कॉपी करना, जैसे वो कर रहे थे वैसे वैसे वो कर रहा था। I did this two और three times on different days. वो कहते हैं मैंने ऐसे दो तीन बार किया अलग अलग दिन में। And was just beginning to feel at ease, और जस्ट शुरुआत ही हो रही थी क्या फील करने की, ईज इन द वाटर, पानी के साथ कंफर्टेबल होने की। एंड द मिसएडवेंचर हैपन. लेकिन क्या हुआ, एक मिसएडवेंचर हो गया। वो क्या था देखते हैं। I went to the pool when no one else was there. मैं पूल पे गया जब वहाँ पर कोई भी नहीं था। The place was quiet, place बिल्कुल शांत था। वाटर वाज स्टिल, पानी बिल्कुल शांत था। And the tiled bottom was as white and clean as a bathtub. जो पूल का बॉटम था, नीचे वाला पार्ट था, उसकी जो टाइल्स थी वो बिल्कुल वाइट और क्लीन दिख रही थी, जैसे एक छोटा सा बाथ टब होता है उसमें हमें उसका बेस क्लियर दिखाई देता है, सिमिलरली वैसे। आई वॉज टिमिड, मैं थोड़ा सा डरपोक था। अबाउट गोइंग इन अलोन, अंदर जाने में मुझे डर लग रहा था। So I sat on the side of the pool to wait for others. तो मैंने क्या किया, मैं पूल की साइड में बैठ गया और वेट करने लगा कि चलो कोई और आ जाएगा फिर स्विमिंग कर लूँगा। I had not been there long when when in came a big bruiser of a boy. वो कहते हैं मेरे को ज़्यादा लंबा टाइम नहीं हुआ था वहाँ पर वेट करते करते कि वहाँ पर एक कौन आता है, एक बिग ब्रूज़र आता है। ब्रूज़र यानी यू कैन से बुली के लिए बोला जाता है। बुली क्या, एक बहुत ही ऐसी पर्सनालिटी, एक मोटा तगड़ा बंदा है जो टफ है फेस से, और उसके फेस के एक्सप्रेशन से लग रहा है कि वो क्या है, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग है, एग्रेसिव है। इस तरीके का एक बिग ब्रूज़र आता है of a boy probably eighteen years old, शायद वो लगभग एटीन ईयर्स का होगा। He had thick hair on his chest. अब आप इमेजिन करो कि वो कैसे होगा, उसके फेस पे बहुत एग्रेसिवनेस है और उसके जो हेयर्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा थिक है। कहाँ पर? उसकी चेस्ट पे। He was a beautiful physical specimen, और वो उसकी जो फिजिकल है, जो फिजिक है, दिखने में वो क्या है, बहुत ही ज़्यादा beautiful. Beautiful here refers to bully की ब्यूटीफुलनेस की बात की गई है। Specimen is a sample. Sample किसका? एक नमूना होना, एक सैंपल होना किसका, जो एक परफेक्ट सैंपल है एक बुली का। उसके लेग्स और आर्म्स जो है वो क्या शो कर रहे हैं, रिपलिंग मसल्स। मसल्स उसकी क्या कर रही हैं, शिवर, रिपलिंग होता है हिलना, वो थोड़ी थोड़ी हिलती हुई दिखाई दे रही है। मतलब एक perfect physical appearance, physical specimen दिखाई गई है एक बुली की, उसके हेयर्स के थ्रू, उसकी मसल्स के थ्रू। एंड वो क्या कहता है, ही येल्ड, वो चिल्लाता है, hi skinny, how would you like to be ducked. वो बोलता है उसको, वो बहुत पतला होता है तो उसको स्किनी बोलता है। तुम क्या पसंद करोगे, किस तरीके से तुम्हें डक किया जाए, पानी के अंदर डाला जाए। डक का मतलब होता है to push someone under water. With that he picked me up, और फिर वो क्या करता है, मुझे उठाता है। And tossed me into the deep end, और उठा के कहाँ पर पटक देता है, डीप एंड में। I landed in the sitting position. वो कहता है मैं वहाँ पर जैसे बैठा था, बैठे बैठे कहाँ पहुँच गया, लैंड कर गया, सिटिंग पोजीशन में ही पानी के अंदर चला गया। स्वेलोड वाटर, वाटर स्वेलो क्या होता है, निगलना, और मैं पानी को क्या कर रहा था, निगल रहा था, उसके मुंह में पानी जा रहा था। And went at once at the bottom, और एक ही बारी में वो कहाँ पर चला गया, towards the bottom. I was frightened, मैं बहुत ज़्यादा डरा हुआ था, but not yet frightened out of my wits, लेकिन मैं इतना भी नहीं डरा हुआ था। विट्स होता है दिमाग की, मेरा दिमाग, मेरा जो माइंड है वो काम करना बंद कर दे। जब मैं नीचे जा रहा था तो मैंने एक प्लानिंग की। On the way down I planned when my feet hit the bottom. उसने सोचा कि जैसे ही मेरे जो पैर हैं बिल्कुल बॉटम को हिट करेंगे, उस टाइल को हिट करेंगे, I would make a big jump. मैं क्या करूँगा, एक बहुत ही बड़ी सी जंप लूँगा और ऊपर आ जाऊँगा, कम टू द सरफेस. और ऊपर आने के बाद मैं क्या करूँगा, लाई फ्लैट ऑन इट, उस पर बिल्कुल सीधा लेट जाऊंगा पानी पे। आप देखते हो ना कई लोग स्विमिंग कर रहे होते हैं, ऊपर लेटे होते हैं पानी के, उस तरीके से। And paddle to the edge of the pool, और फिर क्या करूँगा, हाथ पैर मारते हुए कहाँ चला जाऊँगा, towards the corner of the pool. It seemed a long way down, और कहता है कि लेकिन अभी वो नीचे ही नहीं पहुंच रहा था, नीचे तक का रास्ता जो है उसको बहुत लंबा लग रहा था टाइल्स तक पहुंचने का। Those nine feet were more than like ninety, ऐसे लग रहा था नौ फीट गहरा नहीं है, ये तो नाइन्टी से भी ज़्यादा है। And before I touch bottom my lungs were ready to burst, और इससे पहले कि मैं बॉटम को टच कर पाता, मेरे को ऐसे लग रहा था कि जो मेरे लंग्स है ना वो तो अभी बर्स्ट हो जाएंगे, अभी फट ही जाएंगे। बट लेकिन जब मेरे फीट ने बॉटम को हिट किया, टच किया, तो मैंने क्या किया, I summoned all my strength. Summon होता है कलेक्ट करना, मैंने अपनी सारी स्ट्रेंथ को कलेक्ट किया। And made what I thought, और मैंने वो किया जो मैंने सोचा था। क्या सोचा था कि एकदम से ऊपर आएगा।
Was a great spring upward, कि मैं क्या करूँगा, एक स्प्रिंग की तरह एकदम से ऊपर आ जाऊँगा, जंप ले लूँगा। I imagine I would bob to the surface like a cork. उसने क्या सोचा, उसने ये इमेजिन किया था अपने मन में कि वो बोब होता है एकदम से फास्टली वो सरफेस पे आ जाएगा। कैसे? कॉर्क की तरह। कॉर्क क्या होती है कि जो वाइन की हमारी बॉटल होती है उसके ढक्कन जो होता है जैसे वो एकदम से ऊपर ऊपर तैर रहा होता है, तो उसके ढक्कन की तरह मैं एकदम फटाफट ऊपर आ, आ जाऊंगा, ये उसने इमेजिन किया था। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। Instead I came up slowly, लेकिन ऊपर वो आया तो सही, लेकिन धीरे धीरे। I open my eyes and saw nothing. वो कहता है कि मैंने जब अपनी आंखें खोली तो मुझे और कुछ नहीं दिखा, सिर्फ क्या दिखा, वाटर, पानी। Water that had a dirty yellow tinge to it. वो पानी जो था उसके अंदर क्या था, एक डर्टी येलो टिंज था, यानी जो पानी का कलर था ना वो थोड़ा सा गंदा सा येलो लग रहा था ड्यू टू लाइट में भी। आप देखते हो ना जब थोड़ी सी लाइट पड़ती है तो पानी हल्का सा पीला पीला लगने लगता है, वैसा। आई ग्रू पैनिकली, मैं बिल्कुल ही पैनिक हो गया, बेचैन हो गया। I reached up as if to grab a rope and my hands clutched only at water. वो कहते हैं कि जब मैं हाथ ऊपर ऐसे कर रहा था जैसे मैं किसी रस्सी को पकड़ूंगा, ग्रैब करूंगा, लेकिन ऐसा तो कुछ था नहीं। मेरे हाथ बार बार किसको पकड़ रहे थे? पानी को। I was suffocating, मेरा दम घुट रहा था। I try to yell but no sound came out. मैंने कोशिश की कि मैं चिल्लाऊं, लेकिन पानी की वजह से मेरी आवाज़ बाहर नहीं निकली। Then my eyes and nose came out of the water but not my mouth. और फिर क्या हुआ, मेरी आंखें, मेरे नोज़ वो तो थोड़ा सा फिर भी पानी से बाहर आ गया, लेकिन मेरा मुंह नहीं आया, वो अभी भी कहाँ था, under water. I flailed at the surface of the water. Flailed का मतलब क्या होता है, बहुत ही वाइल्ड तरीके से, बहुत ही बुरी तरीके से अपने हाथ पैरों की मूवमेंट करना। तो वो क्या कर रहा था, अब जो सरफेस ऑफ वाटर था उसके ऊपर अपने हाथ पैर मार रहा था, मतलब आप ये भी कह सकते हो कि उसका हाथ ऊपर आ रहा था एज अ वेव करता हुआ। स्वेलोड एंड चॉक, लेकिन क्या हो रहा था, वो जो पानी था वो उसके अंदर जाए जा रहा था, जाए जा रहा था, जिसकी वजह से चौक होता है सांस लेने में प्रॉब्लम होना, पानी अंदर जा रहा था तो उसको सांस लेने में दिक्कत हो रही थी। I try to bring my legs up, उसने कोशिश की अपने लेग्स को ऊपर करने की, but they hung as dead weight, लेकिन वो जो पैर थे ऐसे लटके पड़े थे जैसे कि कोई डेड वेट हो, मतलब उसके जो पैर थे बहुत ज़्यादा हैवी हो चुके थे और हैवी होने की वजह से ऐसे फील हो रहा था जैसे वो पैरालाइज्ड हो गए, उनमें कोई जान नहीं बची है, रिजिड हो गए थे, हार्ड हो गए थे, ऊपर आ नहीं पा रहे थे। A great force was pulling me under, ऐसे लग रहा था नीचे से कोई बहुत तेज फोर्स लगा रहा है और मुझे नीचे की तरफ खींच रहा है। आई स्क्रीम्ड, मैं चिल्लाया, but only the water heard me, लेकिन कोई उस चिल्लाहट को सुन नहीं पाया, सिर्फ कौन सुन रहा था, पानी। नेचुरल है, पानी के अंदर कौन सुनेगा, ठीक है। I had started on the long journey back to the bottom of the pool, मैंने फिर से अपनी उस लंबी सी जर्नी को शुरू किया, कहाँ जाने की, पूल के बॉटम में जाने की।
I struck at the water as I went down. वो कहते हैं जब मैं नीचे जा रहा था तो मैंने क्या किया, स्ट्रक किया पानी को, मतलब अपने हाथों के साथ हिट किया। Expending my strength as one in a nightmare fights an irresistible force. वो कहता है कि जब मैं नीचे जा रहा था, मैं पानी के साथ स्ट्राइक कर रहा था, हिट कर रहा था पानी को, एक्सपेंडिंग माई स्ट्रेंथ मतलब, लेकिन फिर भी क्या हो रहा था कि मैं मेरी जो स्ट्रेंथ थी उसको लूज कर रहा था। कैसे? जैसे कि सपोज करो कोई पर्सन है, उसको कोई डरावना सपना आता है तो वो क्या करता है, सपने में जो उसको डरा रहा होता है उसके साथ लड़ने लगता है अपने पूरे फोर्स लगा के, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं होता। वैसे ही जो विलियम है वो क्या कर रहा था, जब वो नीचे जा रहा था तो वो उससे क्या कर रहा था, स्टक कर रहा था, फाइट कर रहा था, लेकिन क्या हो रहा था, कोई फ़ायदा नहीं हो रहा था, वो अपनी ही स्ट्रेंथ को लूज कर रहा था। I had lost all my breath, मेरी सांस जो है बिल्कुल ऐसे लग रहा था नहीं आ रही है। माई लंग्स एक्ट, मेरे लंग्स में पेन हो रहा था। माई हेड थ्रॉब्ड, थ्रॉब्ड का मतलब होता है कि जैसे बीटिंग की आवाज़ आना, जैसे दिल करता ना धक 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 धक, वैसे ही सिर में एक धक धक की आवाज़ सी फील हो रही थी। I was getting dizzy, dizzy का मतलब होता है हल्का हल्का बेहोश होने लगना, जब आपको कुछ दिखाई ना दे, आपकी बॉडी सेंसेस में ना रहे, तो I was getting dizzy. But I remember the strategy, strategy, लेकिन मुझे अपनी स्ट्रैटेजी ध्यान थी। वो क्या थी? I would spring from the bottom of the pool, मैं बॉटम ऑफ द पूल से ऊपर आऊँगा स्प्रिंग की तरह, and come like a cork to the surface, और ऊपर कैसे आ जाऊंगा, जैसे कॉर्क आती है। कॉर्क यानी जो वाइन की बॉटल के ऊपर एक छोटा सा कुछ लगा नहीं होता, वो एकदम से बॉटल खोलो ना एकदम से कूद के बाहर निकलती है। तो वो सोच रहा था जैसे ही मैं पैर को टच करूंगा मैं भी एकदम से झटके से कहाँ पर आ जाऊंगा, surface of the water. I would lie flat on the water, और जब मैं आ जाऊंगा, वो ऐसा सोच रहा है, तो मैं क्या करता कि मैं पानी के ऊपर फ्लैट लेट जाता। Strike out with my arms, और अपने जो आर्म्स हैं उनको एक्सटेंड करता, फैलाता। And thrash with my legs, और अपने लेग्स के साथ क्या करता, थ्रैश करता। थ्रैश मतलब होता है हिट विद फोर्स, फोर्स के साथ अपने पैरों को हिट करता। And then I would get to the edge of the pool and be safe, और फाइनली मैं पूल के कॉर्नर पे पहुंचता और सेफ हो जाता। I went down down endlessly, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। वो कहाँ जाता गया, नीचे और नीचे, कैसे, एंडलेसली। I open my eyes, मतलब नीचे ऐसे लग रहा था बहुत गहरा है, ख़त्म हो ही नहीं रहा था वो नाइन फीट। मैंने अपनी आंखों को खोला, नथिंग बट वाटर, मुझे कुछ नहीं दिखा सिवाय पानी के। पानी कैसा, विद येलो ग्लो, जो हल्का पीला था। और आगे जाते जाते तो क्या हुआ, dark water that one could not see through, पानी एकदम डार्क लगने लगा, ब्लैक लगने लगा। One could not see through मतलब जिसके बीच में से कुछ देखा भी नहीं जा सकता। इन शॉर्ट पानी ब्लैक नहीं हुआ है, वो डिजी फील कर रहा था, तो दैट्स वाई मे बी उसको वो पानी क्या लग रहा हो, डार्क लग रहा हो। And then sheer stark terror seized me, sheer यानी सडन, और स्टार्क यानी एक बहुत ही भयंकर। और फिर से एक एकदम सडनली एक बहुत ही ज़्यादा डेंजरस टेरर ने मुझे सीज कर लिया, जकड़ लिया, पकड़ लिया। क्या? Terror that knows no understanding, एक ऐसा डर जिसको कोई नहीं समझ सकता, एक ऐसा डर दैट नोज नो कंट्रोल, जिसके ऊपर किसी का कंट्रोल नहीं है, एक ऐसा डर जो कोई नहीं समझ सकता, जिसने जब तक वो बंदा उस डर को एक्सपीरियंस ना करे। मतलब डर किसका? डर डेथ का। ये जो डर है इसको सिर्फ वही महसूस कर सकता है जिसने इसको एक्सपीरियंस किया हो। I was shrinking under water, मैं पानी के नीचे चिल्ला रहा था, रो रहा था। I was paralysed under water, और मेरे को क्या लग रहा था जैसे मैं पानी के नीचे पैरालाइज हो चुका हूँ, मेरी बॉडी में कोई मूवमेंट ही नहीं रही है, मेरी बॉडी पूरी स्टिफ हो चुकी है, रिजिड हो चुकी है, हार्ड हो चुकी है। किससे? डर से। Even the screams in my thought were frozen. और क्या लग रहा था, कहता है ऐसे लग रहा था कि जैसे मेरे जो थॉट है, मेरे जो गले में स्क्रीम क्या होता है, चिल्लाना, जो चिल्लाने की आवाज़ है ना वो भी क्या है, जम गई है, मतलब वो चिल्ला भी नहीं पा रहा होता है। Only my heart and the pounding in my heart said that I was alive. सिर्फ मेरी दिल की धड़कन जो धक धक हो रही थी और pounding in my head, pounding मैंने आपको थ्रॉब्ड का बताया था ना, सेम वही चीज़ की हेड में हल्की हल्की बीटिंग होना, वो सिर्फ हार्ट की और हेड की पाउंडिंग से मुझे पता चल रहा था दैट आई वॉज अलाइव, कि मैं जिंदा हूँ। And then in the midst of the terror came a touch of reason. वो कहता है ठीक है, डर डरा हुआ तो था ही, लेकिन इस डर के बीच में मैंने क्या फील किया, टच ऑफ रीज़न, मतलब उसने लॉजिकली सोचा, उसने फिर से अपने उस प्लान के बारे में सोचा। वो कहता है I must remember to jump when I hit the bottom. मेरे को ये याद रखना है कि जैसे ही मैं बॉटम को हिट करूँ मुझे एकदम से ऊपर कूदना है। At last I felt the tiles under me, और फाइनली मैंने क्या फील किया कि टाइल्स जो हैं अभी मेरे नीचे बस आने वाली हैं। My toes reach out as if to grab them, और वो कहता है कि मेरे जो टोज हैं वो जैसे ही उस टाइल को टच करने वाले थे, मतलब वो इतना एक्साइटेड हो रहा था जैसे वो किसी चीज़ को ग्रैब कर लेगा, पकड़ लेगा। I jumped with everything I had, और मैं कूदा भी कैसे, जैसे सब कुछ मतलब जो भी उसके पास था ना, जितनी भी स्ट्रेंथ थी वो उसके थ्रू कूदा। But the jump made no difference, लेकिन उस जंप का कोई फ़ायदा नहीं हुआ, उस जंप से वो नहीं निकल पाया। The water was still around me, अभी भी पानी क्या था उसके आसपास था। आई लुक्ड फॉर रोप्स, उसने क्या देखा, वो सोच रहा था कि मुझे कुछ मिल जाए, कोई रस्सी मिल जाए, रोप मिल जाए, मुझे कोई लेडर मिल जाए, सीढ़ी मिल जाए, मुझे कोई वाटर विंग्स मिल जाए जिसकी हेल्प से वो बाहर आ सके। बट नथिंग, ओनली वाटर, और कुछ भी नहीं था, सिर्फ क्या था, पानी था। A mass of yellow water held me, काफ़ी सारा जो येलो कलर का वाटर था उसने मुझे इधर उधर हर तरीके से जकड़ा हुआ था। Stark terror took an even deeper hold on me like a great charge of electricity. वो कहता है कि जो स्टार्क टेरर था, मतलब टेरर इतना ज़्यादा था उसने मेरे को अंदर तक जकड़ा हुआ था। जैसे सपोज करो किसी पर्सन को वो लग जाए, करंट लग जाए बिजली का, तो उसके अंदर तक वो पूरा हिल जाता है ना, वैसे ही उस पानी के डर से वो पूरा अंदर तक हिला पड़ा था। I shook and trembled with fright. वो कहता है मैं डर से हिल रहा था, कांप रहा था। My arms would not move, मेरे आर्म्स मूव नहीं कर रहे थे। My legs would not move, legs भी मूव नहीं कर रहे थे। I tried to call for help, मैंने कोशिश की मैं कॉल करूं, मदद मांगूं किसी से, टू कॉल फॉर मदर, अपनी मदर को बुलाऊं, बट नथिंग हैपेंड, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। And then strangely there was light. I was coming out of the awful yellow water. At least my eyes were. My nose was almost out too. और वो कहते हैं कि स्ट्रेंजली उसने क्या देखा, एकदम कि लाइट दिखी उसको हल्की सी, और मैं क्या आ रहा था, मैं पानी से बाहर आ रहा था, ऑफुल यानी डर्टी येलो वाटर से। At least my eyes were, मेरी आंखें जो थी वो पानी के बाहर थी, तभी उसने देखा ना कि लाइट है। My nose was almost out too, और मेरा जो नोज था वो भी लगभग पानी से बाहर था। Then I started down a third time, लेकिन फिर क्या हुआ, उससे इससे पहले कि उसका पूरा बॉडी बाहर आती या उसका फेस बाहर आता, वो फिर से कहाँ चला गया, नीचे जाने लगा फॉर द थर्ड टाइम, तीसरी बार अब ऐसे हुआ। I sucked for air and got water. उसको ये लगा, उसने जब वो थोड़ा सा बाहर आया तो एक उम्मीद दिखी, तो उसने क्या किया, एयर को सक करने की कोशिश की, लेकिन मिला क्या उसको, पानी। The yellowish light was going out, और वो जो येलो वाली लाइट उसको दिख रही थी वो भी अब क्या होने लगी, छुपने लग गई, जाने लगी, हाइड होने लग गई। Then all effort ceased, I relaxed. अब इस पैराग्राफ में आप ये देखोगे बिल्कुल ही वो चेंज हो जाता है, क्या कि वो सारे एफर्ट्स करने बंद कर देता है। Ceased means to stop. I relax, वो बिल्कुल शांत हो जाता है। इवन उसके जो लेग्स होते हैं फेल्ट लिम्प, लिम्प का मतलब होता है लाइफलेस होना, उसमें कोई स्ट्रेंथ ना रहना, ऐसे हो जाते हैं। And a blackness swept over my brain, और उसके पूरे ब्रेन पे क्या हो जाती है, एक ब्लैकनेस, एक अंधेरा छा जाता है, मतलब वो बेहोश हो रहा है थोड़ा थोड़ा। It wiped out fear, it wiped out terror, और उसका जो डर है वो जा रहा है, उसका जो टेरर है वो खत्म हो रहा है। There was no more panic, अब वो पैनिक भी नहीं हो रहा, घबरा भी नहीं रहा है। It was quiet and peaceful, बिल्कुल शांत हो जाता है, पीसफुल हो जाता है। और वो क्या कह रहा है, nothing to be afraid of, डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। दिस इज नाइस, जो भी हो रहा है ये अच्छा है। टू बी ड्राउजी, क्या सुस्त होना, ड्राउजी का मतलब। टू गो टू स्लीप, और वो सुस्त होता होता नींद में जा रहा है। नो नीड टू जंप, अब जंप करने की कोई ज़रूरत नहीं है। टू टायर्ड टू जंप, वो कहता है मैं थक भी इतना गया था कि मैं जंप कर भी नहीं सकता था। It's nice to be carried gently, अच्छा है कि मेरे को आराम से प्यार प्यार से जो वाटर है वो क्या कर रहा है, कैरी कर रहा है। To float along in space, उसको ऐसे लग रहा था वो वाटर नहीं है, वो क्या है, स्पेस है, और स्पेस में वो क्या हो रहा है, फ्लॉट हो रहा है। टेंडर आर्म्स अराउंड मी, और मेरे आसपास क्या है, एक सॉफ्ट से हाथ हैं, किसके, पानी के। टेंडर आर्म्स लाइक मदर, और वो आर्म कैसे हैं, जैसे मेरी मदर मेरे आसपास मुझे पकड़ती हैं प्यार से, आर्म्स को रैप करती हैं, वैसे मुझे किसने रैप कर रखा है, वाटर ने। Now I must go to sleep, और वो कहते हैं कि अब शायद मुझे क्या करना चाहिए, सो जाना चाहिए। मीन्स क्या समझ में आ रहा है आपको कि कहीं ना कहीं क्या होने वाला है, डेथ की बात हो रही है। आई क्रॉस टू ओब्लिवियन, मतलब ओब्लिवियन क्या होता है कि एक ऐसी माइंड की स्टेट होना जब आप अनकॉन्शियस हो जाते हो, अनअवेयर हो जाते हो, बेहोश हो जाते हो। तो वो कहीं ना कहीं अनकॉन्शियस हो रहा था। And the curtain of life fell, curtain of life fell यानी अब उसका एंड नियर है, वो मरने वाले थे, उनका जो पर्दा है वो गिरने वाला था, उनकी जो आईज है वो क्या होने वाली थी, close. The next I remember I was lying on my stomach beside the pool vomiting. और वो कहते हैं कि उस इंसिडेंट के बाद क्या हुआ उनको ना कुछ याद नहीं है, पता नहीं क्या हुआ, सिर्फ उनको इतना याद है कि उसके बाद ना वो लोग वो स्विमिंग पूल से बाहर आ जाते हैं और कहीं पर पड़े होते हैं। क्या याद है उनको कि I was lying on my stomach, मैं मेरे पेट के सहारे लेटा हुआ था, बिसाइड द पूल, पूल के पास, और वहाँ पर मैं क्या कर रहा था, वॉमिटिंग कर रहा था। The chap that threw me in was saying, chap यानी वो एटीन ईयर का बॉय, वो बुली जो था, वो जिसने मुझे कहाँ फेंका था पानी के अंदर, वो क्या कह रहा था, but I was only fooling, कि मैं तो ना सिर्फ मजाक कर रहा था इसके साथ, इसको ये पता नहीं क्या हो गया। समवन सेड, और फिर कोई और उसको रिप्लाई देता है, द किड नियरली डाइड, ये जो बच्चा है ना जिसको तूने गिराया था ये मरने वाला है। बी ऑल राइट नाउ, चलो ठीक है जो है, let's carry him to the locker room, अब इसको उठा के कहाँ ले चलते हैं हम, लॉकर रूम में। Several hours later I walked home, I was weak and trembling. अब थोड़े घंटों के बाद मैं घर पर गया, और जब मैं घर पर गया तो मैं क्या था, बहुत ही ज़्यादा वीक हो चुका था और कांप रहा था। I shook and cried when I lay on my bed. वो कहता है जब मैं लेटा, मैं कांपता हुआ गया और जैसे ही मैं बेड पर लेटा तो मैं रोने लग गया। I could not eat that night, मैंने पूरी रात कुछ खाया नहीं। For days a haunting fear was in my heart, कई दिनों तक मेरे अंदर एक कैसा डर रहा, हॉन्टिंग फियर, हॉन्टिंग यानी बार बार डराने वाला एक डर मेरे दिल में बैठ गया। The slightest exertion upset me, exertion का मतलब होता है कि किसी भी तरीके का प्रेशर होना, कुछ भी होना। तो वो कहता है कि चाहे थोड़ा सा भी प्रेशर लगता, कुछ भी ऐसा होता तो मैं अपसेट हो जाता। Making me wobbly in the knees, और वो बहुत ज़्यादा वीक करने, वीक फील करता, किसमें, अपने नीज में। मतलब कोई भी छोटी सी भी बात होती रिलेटेड टू वाटर, वो इंसिडेंट उसके माइंड पे इतना ज़्यादा हैवी हो चुका था कि वो कांपने लग जाता, शिवर करने लग जाता, उसके नीज में वो वीकनेस फील करता। And sick to my stomach, stick to my stomach आप कह सकते हो उसके पेट में भी कुछ कुछ होने लगता। I never went back to the pool, वो कहता है मैं दोबारा कभी भी पूल पे नहीं गया। आई फियर्ड वाटर, मुझे पानी से डर लगने लग गया। I avoided it whenever I could, जब भी मैं अवॉइड कर सकता था मैं पानी को अवॉइड करता था।
A few years later when I came to know the waters of the Cascades, वो कहते हैं कुछ सालों के बाद जब मुझे किसके बारे में पता चला, water of Cascades, Cascades is in USA and waters you can say waterfalls of Cascades. I wanted to get into them, मैं वहाँ जाना चाहता था। And whenever I did, और जब भी मैंने जाने की कोशिश की, whether I was wading the Titan और bumping river और bathing in warm lake of the Goat Rocks, वो कहते हैं कभी भी, चाहे मैं क्या कर रहा हूँ उसमें वेडिंग कर रहा हूँ। अब ये देखो, ये जो टाइटन है और ये बम्पिंग है, ये क्या है, रिवर है। और इसमें वेडिंग करने का मतलब क्या होता है कि जैसे हम पैर उठा के थोड़ा सा चलते नहीं है, तो कहते हैं चाहे मैं उस रिवर में चलने की कोशिश करता या बात करने की कोशिश करता, किसमें, in warm lake of the warm lake कहाँ की, गोट रॉक्स की। The terror that had seized me in the pool would come back, कि वो जो टेरर था जिस जो मेरे ऊपर हावी हो चुका था वो मुझे फिर से जकड़ लेता, ठीक है। In the pool would come back, वो वापस आ जाता। It would take possession of me completely, उस डर ने मुझे पूरी तरीके से क्या कर रखा था, पोजेशन में ले रखा था, काबू में कर रखा था। My legs would become paralysed, मेरे जो पैर होते थे वो क्या हो जाते थे, पूरे पैरालाइज्ड हो जाते थे। Icy horror would grab my heart, और मेरे दिल पे क्या फैला हुआ था, एक आइसी हॉरर हो गया था, आइसी यानी एक दहला देने वाला डर मेरे मन में बैठ गया था। This handicap stayed with me as the years rolled by. ये जो हैंडीकैप था, हैंडीकैप का मतलब क्या होता है, विकलांग होना। विकलांग किससे हो रहा था, वो इस पानी के डर से हो रहा था। तो कहता है ये जो मैं हैंडीकैप फील कर रहा था, विकलांगपन फील कर रहा था, ऐसे लग रहा था कि वो मेरे साथ साथ चल रहा है। कैसे, as the years rolled by, जैसे जैसे साल बीत रहे हैं ये डर भी मेरे साथ है। In canoes on Maine lakes, fishing for landlocked salmon. Canoes क्या होती है, एक छोटी सी बोट है। वो कहते हैं जब भी उस छोटी सी बोट पे मैं मेन लॉक में जाता, मेन लेक में जाता फिशिंग करने के लिए, किसकी फिशिंग करने के लिए, लैंडलॉक सैलमन की। ये क्या है, नेम ऑफ अ फिश है। चाहे मैं उसकी फिशिंग के लिए जाता, चाहे मैं बास फिशिंग के लिए, ये भी अ सॉर्ट ऑफ फिश है, कहाँ पर, न्यू हैम्पशायर में जाता, या फिर मैं ट्राउट फिशिंग करने जाता, कहाँ पर, डैस्चूट्स में, या मेटोलिस की फिशिंग करने जाता ऑरेगन में, फिशिंग करने जाता सैलमन फिश की कहाँ पर, कोलंबिया में, जो सब कहाँ है, bumping lake in the Cascades. मतलब वो कहीं भी जाता, वेयर एवर आई वेंट, कहीं भी मैं जाता, किसी भी फिश की फिशिंग करने जाता, the haunting fear of the water followed me. ये जो पानी के लिए जो मेरा डर था, बार बार डराने वाला जो डर था, वो मेरा पीछा करता, मुझे फॉलो करता। It ruined my fishing trips. Ruined होता है डिस्ट्रॉय करना, तो ये क्या करता, मेरे हर फिशिंग ट्रिप को डिस्ट्रॉय कर देता। Deprived me of the joy. और क्या कहता है कि चाहे मैं कैनोइंग के लिए जा रहा हूँ, चाहे मैं बोटिंग के लिए जा रहा हूँ, चाहे मैं स्विमिंग के लिए जा रहा हूँ, मैं वहाँ पर खुशी को महसूस नहीं कर पाता, मैं उससे डिप्राइव होता, वंचित होता उस खुशी से। अब वो डर रहा है तो नेचुरल सी बात है, वो खुश कहाँ से होगा, एंजॉय कैसे करेगा।
I used every way I knew to overcome this fear. वो कहता है मैंने हर एक तरीके का यूज़ किया जिस जो भी मैं जानता था उस फियर को ओवरकम करने के लिए, उस फियर से बाहर आने के लिए। But it held me firmly in its grip, लेकिन इस जो डर था इसने बहुत ही टाइटली मेरे ऊपर अपनी ग्रिप बना ली थी। फाइनली वन अक्टूबर को मैंने क्या डिसाइड किया, I decided to get an instructor. मैंने सोचा कि मैं एक इंस्ट्रक्टर बुलाता हूँ एंड लर्न टू स्विम, और मैं उससे स्विमिंग सीखूंगा। I went to the pool, मैं पूल पे गया एंड प्रैक्टिस भी की मैंने फाइव डेज अ वीक, मतलब एक हफ्ते में पाँच दिन, एन आवर ईच डे, रोज एक घंटा। The instructor put a belt around me, instructor ने क्या किया, मेरे अराउंड एक बेल्ट बांध दी। A rope attach to the belt went through a pulley then ran on an overhead cable. Overhead cable क्या होती है, एक मोटी सी रस्सी। अब देखो मैंने आपके लिए ना साइड में एक पुली बनाई है ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। आप ये देखो इसके ये पुली है और इस पुली के अंदर से रस्सी निकल रही है, ठीक है। तो एक रस्सी को उसने क्या किया, एक रस्सी तो कहाँ बांध दी, उसकी बेल्ट से बांध दी, ठीक है, और दूसरी रस्सी को क्या किया, खुद पकड़ लिया, ताकि अब आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि ये पुली क्या है, रोप कैसे अटैच की है। अब जो रस्सी से उसकी बेल्ट को अटैच है मतलब वो पानी के अंदर है, और दूसरी उस इंस्ट्रक्टर ने खुद पकड़ रखी है, वो उससे उसे आगे पीछे करता रहता है। क्लियर। अब वो क्या कहता है, a rope attach to the belt went through a pulley. Clear हो गया कि एक रस्सी को किससे अटैच किया, उसकी बेल्ट से, जो कहाँ से जा रही थी, थ्रू अ पुली, उस पुली से निकलती हुई। Then ran on an overhead cable, और ये जो पुली होती है ना, ये ऊपर एक थिक रोप से बंधी हुई होती है, ठीक है, इसके लिए बोला है इसने। He held on to the end of the rope and we went back and forth, back and forth across the pool. अब वो क्या करता, उस रोप का एंड पकड़ लेता और उसको क्या करता रहता, बैक एंड फोर्थ, यानी आगे पीछे आगे पीछे, कहाँ पर, across the pool, pool. Hour after hour, day after day, घंटों तक, दिनों के दिनों तक, वीक आफ्टर वीक, कई हफ्तों तक ये प्रोसीजर चलता रहा। On each trip across the pool a bit of the panic seized me. वो कहता है जब भी वो किसी ट्रिप पे जाता, मतलब कोई भी ये पानी वाली एक्टिविटी करता अक्रॉस द पूल, तो क्या होता, थोड़ा सा वो पैनिक होता, घबराता, और ये जो पानी का डर था उसको फिर से क्या कर लेता, सीज्ड कर लेता, जकड़ लेता। Each time the instructor relaxed his hold on the rope. वो कहता है कि जब भी इंस्ट्रक्टर क्या करता, उसका जो रोप जो उसने पकड़ी हुई थी रस्सी, उसको थोड़ा सा क्या करता, रिलैक्स करता, छोड़ता, तो मैं कहाँ जाता, आई वेंट अंडर, मैं पानी के अंदर जाता। And some of the old terror return, और फिर क्या होता, एकदम से पुराना डर वापस आ जाता। एंड माई लेग फ्रोज, और मेरे पैर जम जाते, उसकी मूवमेंट करना बंद कर देते।
It was three months before the tension began to slack. और वो कहता है कि लगभग मेरे को तीन महीने लग गए कि इस टेंशन को, स्लैक होता है रिड्यूस होना, कम होने में, मतलब इस टेंशन के ये जो फियर था इसको कम होते होते भी मतलब मेरे को तीन महीने आराम से लग गए। Then he taught me to put my face under water. फिर अब उसने मुझे क्या सिखाया कि किस तरीके से मेरे को अपना फेस पानी के अंदर रखना है जब हम जाते हैं अंदर, एंड एक्सहेल, और क्या करना है, एक्सहेल करना है। इनहेल एक्सहेल करते हैं ना जब हम पानी में जाते हैं, तो मतलब जब आपको सांस बाहर छोड़नी है तो आपको अपना फेस अंदर रखना है। And to raise my nose and inhale, और जब इनहेल करना है तो आपको अपना फेस जो है पानी से बाहर निकाल लेना है, अपना नोज भी बाहर निकाल के आपको इनहेल करना है। I repeated the exercise hundred of times, और वो कहता है कि मैंने ये एक्सरसाइज हंड्रेड टाइम्स की, बिट बाय बिट, यानी स्लोली स्लोली, टुकड़ों में। I shed part of the panic that seized me when my head went under water. I shed part यानी आई रिमूव्ड, मैंने अपने अंदर से वो पार्ट जो मुझे घबराता था, जो मुझे जकड़ लेता था, सीज करता था, व्हेन माई हेड अंडर, जब मेरा सिर कहाँ जाता था, पानी के अंदर, उससे मैंने क्या किया, ओवरकम करना शुरू किया। Next he held me at the side of the pool and had me kick with my legs. अब उन्होंने मुझे क्या सिखाया, देखो पहले उन्होंने उसको सिखाया रोप से बांध के थोड़ा सा सिखाया, फिर उसको सांस लेना सिखाया। अब वो उसको क्या सिखा रहे हैं, कहते हैं कि जब वो मैं पूल के अंदर जाता, at the side of the pool and held me, उन्होंने मुझे सिखाया किस तरीके से पानी में लेग से किक करनी है, पैर मारते हैं ना जब पानी के अंदर होते हैं तो। For weeks I just did that, और वो कहते हैं हफ्तों तक मैंने ऐसा किया। एट फर्स्ट पहले तो क्या हुआ कि मेरे लेग्स ने रिफ्यूज़ कर दिया काम करने के लिए, वो नहीं वर्कआउट करते थे, फ्रोज हो जाते थे ना। बट लेकिन दे ग्रेजुअली रिलैक्स, लेकिन धीरे धीरे वो रिलैक्स भी होने लगे। And finally I could command them, मैं उनको ऑर्डर दे पाता था और वो मूव करते थे। Thus piece by piece he built a swimmer, और इस तरीके से हर एक पार्ट को सीखता हुआ, हर छोटे छोटे पीसेस को सीखता हुआ वो क्या बन गया, एक स्विमर बन गया। And when he had perfected each piece, और जब उस इंस्ट्रक्टर ने विलियम के हर एक पीस को परफेक्ट कर दिया, मतलब उसको सब कुछ सिखा दिया, डाइव करना भी सिखा दिया, लेग्स की मूवमेंट भी सिखा दी, इनहेल एक्सहेल करना भी सिखा दिया, तो उसने क्या किया, उसके हर एक पीस को पुट देम टुगेदर, इकट्ठा किया और उसको क्या बना दिया, एक इंटीग्रेटेड होल, एक कंप्लीट स्विमर बना दिया। In April he said now you can swim. April में उन्हों-, उसने इंस्ट्रक्टर ने इसको क्या बोला कि अब तुम स्विम कर सकते हो। देखो उसने सीखना शुरू किया था अक्टूबर में, अब उसने कब बोला, अप्रैल में, मतलब छः महीने लग गए उसको। वो कहता है डाइव ऑफ, अब तुम जंप भी कर सकते हो एंड स्विमिंग भी कर सकते हो the length of the pool. ये क्रॉल स्ट्रोक, अब ये क्रॉल स्ट्रोक क्या होता है, ये कुछ स्टाइल्स होते हैं स्विमिंग के, काफ़ी सारे पार्ट्स होते हैं, breast stroke, side stroke, back stroke, मतलब किसी में हैंड की मूवमेंट होना, किसी में छाती आपकी पानी के अंदर आएगी बाहर आएगी, कुछ टाइप्स हैं। I did, the instructor was finish, और इंस्ट्रक्टर जो है वो क्या कहते हैं कि I did, now my work is finished.
But I was not finished, I still wondered. वो कहते हैं उसका इंस्ट्रक्टर ने तो बोला कि फिनिश कर लिया, लेकिन मैंने अभी अपनी तरफ से फिनिश नहीं किया हुआ था। आई स्टिल वंडर्ड, मैं अभी भी देख रहा था, अभी भी ये सोच रहा था, if I would be terror stricken when I was alone in the pool. क्या अभी भी मेरे को वो डर जो है अभी भी चिपका रहेगा अगर मैं टूल में, पूल में अकेला होता हूँ तो? आई ट्राइड इट, मैंने सोचा चलो ट्राई करता हूँ। I swam the length up and down, मैंने ट्राई किया, स्विमिंग करने की कोशिश की ऊपर नीचे हर जगह। Tiny vestiges of the old terror would return. Vestiges यानी पार्ट्स, तो जो पुरानी यादें थी उसके छोटे छोटे पार्ट जो है किसके, डर के वो वापस आने लगे। But now I could frown, लेकिन अब क्या था, जब वो बेशक थोड़ा सा डर रहा था लेकिन अब वो फ्राउन करता है। और फ्राउन करना क्या होता है, मत्थे पे त्रेड़ियों को चढ़ाना। वो उसको चढ़ाता है और वो क्या कहता है टेरर को, ट्राइंग टू स्केयर मी, ए क्या मुझे डराने की कोशिश कर रहे हो? Well here's to you look and off. और उसने क्या बोला कि तुम मुझे नहीं डरा सकते हो। And off I would go for another length of the pool. And वो कहाँ पर चला गया, पूल में और किसी लेंथ में, मतलब और स्विमिंग के लिए चला गया अंदर। This went on until July, ऐसा चलता रहा जुलाई तक। But I was still not satisfied, लेकिन अब वो अभी भी अंदर से सेटिस्फाइड नहीं होता। I was not sure that all the terror had left, अभी भी मैं अंदर से श्योर नहीं था कि ये डर पूरी तरीके से गया या नहीं गया। तो मैं कहाँ पर गया, I went to Lake Wentworth in New Hampshire में। न्यू हैम्पशायर में एक लेक थी जिसका नेम क्या था, वेंटवर्थ, वहाँ पर गया। Dive dived off a dock at Triggs Island. Triggs Island के डॉक यानी किनारे पर जाकर उसने क्या किया, डाइव किया, जंप लगाई और स्वैम करते हुए, स्विमिंग करते हुए टू माइल अक्रॉस वो कहाँ पर पहुँच गया, लेक से लेके स्टैम्प एक्ट आइलैंड तक। आई स्वैम द क्रोल, अब मैंने क्या किया, स्विमिंग की। Crawl, breast stroke, side stroke and back stroke, मैंने आपको ऑलरेडी बताया था ये कुछ कुछ स्टाइल है स्विमिंग के, उन सब में उसने स्विमिंग की। Only once did the terror return, सिर्फ एक ही बार ऐसे हुआ क्या कि वो जो टेरर था, वो जो डर था, वो वापस आया। कब? When I was in the middle of the lake, जब मैं लेक के मिडल में था और जब मैंने क्या कर रखा था, अपने फेस को पानी के अंडर किया हुआ था। एंड सॉ नथिंग, और मुझे कुछ नहीं दिखाई दे रहा था, बट बॉटमलेस वाटर, सिर्फ क्या दिख रहा था, एक बॉटमलेस वाटर। मतलब पहले जब वो पूल में स्विमिंग करता था तो एटलीस्ट बॉटम की तो उम्मीद होती थी, लेकिन अब इस लेक में तो क्या है, बॉटमलेस वाटर दिख रहा है, उसे कुछ नीचे बॉटम नहीं दिख रहा। The old sensation return in miniature, और ये जो पुरानी सेंसेशन थी, ये जो पुराना डर था उसका, कौन सा, फियर, रिटर्न इन मिनिएचर, वो वापस आ गया किसमें, मिनिएचर में, यानी डर तो आया लेकिन काफ़ी थोड़ा आया, वेरी स्मॉल। आई लाफ्ट, मैं हंसा और मैंने कहा, well mister terror, what do you think you can do to me. वो कहता है कि मिस्टर टेरर तुम क्या सोचते हो, तुम क्या कर लोगे मेरा। It fled and I swam on, और फिर क्या हुआ, ये जो डर था ये रैन अवे हो गया, भाग गया और मैंने क्या किया, आगे स्विमिंग की। Yet I had residual doubts. अब वो कहते हैं लेकिन फिर भी मेरे अंदर कुछ डाउट्स बचे हुए थे। Something was remaining, I was not hundred percent sure. At my first opportunity I hurried west. अब मैंने क्या किया, फिर से खुद को टेस्ट करने के लिए भागता हुआ मैं किस तरफ गया, towards the west direction. Went up the Titan, मैं कहाँ गया, टाइटन के ऊपर से लेकर टू कनराड मीडोज तक। फिर मैंने कहाँ पर चढ़ाई की, कनराड क्रीक ट्रेल से लेके कहाँ पर पहुँच गया मैं, मीडी ग्लेशियर तक, यानी पहाड़ था ये, वहाँ पर पहुँचा। And camp the high meadow by the side of Warm Lake, और वार्म लेक के साइड में जो एक मीडो था, जो एक जगह थी, वहाँ पर हमने क्या की, कैंपिंग की, वहाँ हम रहे। The next morning I striped, और अगली सुबह मैंने क्या किया, स्ट्राइप किया। स्ट्राइप का मतलब होता है वो जो नेक्ड होना, उसने अपने वो कपड़े रेडी हुआ स्विमिंग के लिए। Dived into the lake, lake के अंदर उसने डाइव किया, जंप किया, and swam across to the, और स्वैम करते हुए, स्विमिंग करते हुए एक किनारे से दूसरे किनारे तक गया, एंड बैक, और वापस भी आ गया। Just as Doug कर कोरपन यूज टू डू, और आ, कैसे उसने स्विमिंग की, जैसे डग कोरपन करते थे। डग कौन थे, ये एक बहुत ही फेमस अमेरिकन स्विमर थे और ये उनकी क्वालिटी थी, and he did the same. I shouted with joy, और जब मैंने ये कर लिया तो मैं खुशी से चिल्लाया। And Gilbert Peak return the echo. Gilbert Peak यानी एक माउंटेन था, वहाँ पर क्या हुआ, मेरी खुशी से जो मैं चीखा था ना, उसकी एक इको, उसकी एक गूंज जो थी, रिपीटेड साउंड जो थी, वो वापस आई। I had conquered my fear of water, and finally वो कहता है कि मैंने जो मेरा डर था पानी का, उसके उसको क्या कर लिया, कॉन्कर कर लिया, उसके ऊपर जीत पा ली है। The experience had a deep meaning for me. वो कहता है कि ये जो एक्सपीरियंस था इसका मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा डीप मीनिंग है। एज ओनली दोज, वो कहते हैं इसको सिर्फ वही लोग समझ सकते हैं हु हैव स्टार्क टेरर, जिन्होंने इस ड्रास्टिक टेरर को फेस किया हो, एंड कॉन्कर इट, और फिर उसके ऊपर विजय पाई हो। ये कौन सा टेरर था, मतलब डेथ वाला, डेथ के इतने क्लोज आने वाला, और फिर उसके ऊपर जीतना। कैन अप्रिशिएट, वही लोग मेरे इस फियर को समझ सकते हैं और इसको अप्रिशिएट कर सकते हैं। In death there is peace, वो कहते हैं जो डेथ होती है ना उसमें तो शांति होती है कि हाँ चलो आप मर गए। There is terror only in the fear of death. डर कहाँ होता है, सिर्फ ये ये सोच के आप किस बात से डरे रहते हो कि डेथ आनी है, डेथ आनी है, आपको मरना है, तो वो आपके अंदर टेरर क्रिएट करता है। लेकिन जब डेथ होती है तब तो आप पीस हो जाते हो, शांति में चले जाते हो। As Roosevelt knew when he said, और जो रोजवेल्ट थे, मैंने आपको पहले भी बताया था, ये प्रेसिडेंट थे अमेरिका के, फॉर्मर प्रेसिडेंट, और इन्होंने क्या कहा, all we have to fear is fear itself. वो कहते हैं कि हमें किससे डरना है, डर से, ठीक है।
Because I had experienced both the sensations of dying and the terror that fear of it can produce. वो कहते हैं क्योंकि मैंने दोनों चीज़ों को एक्सपीरियंस किया है। किसको? सेंसेशन ऑफ डाइंग, बिल्कुल मरने वाले थे वो, उन्होंने हर एक चीज़ को फील किया, बहुत क्लोज थे वो डेथ के। और उस डेथ के बाद, उस इवेंट के बाद वो जो टेरर, वो जो डर उसके मन वो प्रोड्यूस होता है, इतने टाइम तक रहता है अंदर, वो the will to live somehow grew in intensity. मतलब ये दोनों चीज़ें फेस करने के बाद मुझे समझ में आया how important is to live, and उसको ये समझ में आया कि ज़िंदगी जीना कितना ज़रूरी है, कैसे जीनी है, और मेरे अंदर ज़िंदगी जीने की जो इंटेंसिटी थी, जो इच्छा थी, वो और ज़्यादा बढ़ गई। At last I felt released. और फाइनली जब उसने इस फियर से कॉन्कर कर लिया, ठीक है, उसने क्या फील किया कि मैं रिलीज हो गया हूँ, मैं रिहा हो गया हूँ, जैसे वो किसी जेल में था और अब उसको मुक्ति मिल गई हो। Free to walk the trails, अब मैं बिल्कुल फ्री हूँ। किसके ऊपर वॉक करने के लिए? फुटस्टेप्स के ऊपर, अपने जो भी उसके बड़े थे उनके फुटस्टेप्स पे चलने के लिए। And climb the peak, peak पे चढ़ने के लिए। And to brush aside fear, और अब ये जो डर था वो उसने उसको साइड कर दिया था। So this was the chapter and I hope आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। एंड द मेन थिंग क्या रही इसकी कि डेथ नहीं है जिससे हमें डर लगता है, बल्कि जो फियर ऑफ डेथ होता है ना, वो हम सबको डरा देता है। सो, हम सबको लड़ना चाहिए किससे? फियर से। अदरवाइज क्या होगा, वो हमारे ऊपर हावी हो जाएगा। सो इन शॉर्ट इसमें एक प्रोवर्ब बिल्कुल सूट कर रही है, वो क्या है? Where there is a will there is a way. Thank you very much. Please like, share, subscribe and support our own YouTube channel. Enjoy English with Bhavya Mam.